Hello friends, self guide study centre में आपका स्वागत है। आज मैं एक इंजीनियरिंग ड्राइंग का 1000 प्रश्नों का संग्रह लेकर आया हूं, जो कि सेट का तीसरा भाग है। और ये 25 प्रश्न यहाँ से निश्चित ही आपके पूछे जाएंगे इंजीनियरिंग ड्राइंग से। और ये 25 प्रश्न किस टाइप के होंगे और कौन कौन से होंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए चलिए देखते हैं वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक बात आपसे ये बताना चाहता हूँ कि जो लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ बेल के आइकन को क्लिक जरूर करें, क्योंकि बेल के आइकन को दबाएंगे तभी आपके पास मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा वो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। तो यहाँ देखिए, पहला क्वेश्चन ये है कि फिनिशिंग टैप की टेपर लीड कितनी होती है। तो फिनिशिंग टैप जो होती है उसकी टेपर लीड कितनी होती है यहाँ पर ये बताना है। तो इसका सही ANSWER हो जाएगा वो 20 डिग्री होती है टेपर लीड। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ब्लेड की कौन सी ग्रेड में 10 mm लंबाई में 10 दांते कटे होते हैं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है fine pitch blade, option B है medium pitch blade, option C है कोर्स पिच ब्लेड और ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो ये हेक्सा ब्लेड के बारे में पूछ रहा है कि किसकी ग्रेड 10 mm लंबाई में और 10 दांते कटी होती है। तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, मीडियम पिच ब्लेड में 10 mm की होती है और ये इसमें 10 दांते कटे होते हैं। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन से प्लास का उपयोग गैस पर लगे नट को खोलने के लिए किया जाता है। तो गैस पर लगे नट को खोलने के लिए किस प्लास का प्रयोग किया जाता है, तो वो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, एडजस्टेबल गैस प्लास का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक समतल अभियांत्रिकी पैमाना पढ़ सकता है। तो क्या पढ़ सकता है, 2 बीमा पढ़ सकता है। इसका सही ANSWER 2 बीमा हो जाएगा, मतलब कि 2 बीमाएं 2 नाप को समतल अभियांत्रिकी पैमाना पढ़ सकता है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ड्राइंग शीट का मानक साइज कौन सा होता है। तो ड्राइंग शीट का मानक साइज जो होता है वो 590 गुणे 894 होता है, जो कि A2 का साइज होता है। ठीक है, तो ये A2 का साइज होता है। इस तरह से इसके ड्राइंग शीट और ड्राइंग बोर्ड के बारे में मैंने फर्स्ट वीडियो में डिटेल से बताया है, तो आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन जो है वो है, डबल एंड स्पैनर में दोनों सिरों को कितने डिग्री पर घुमाया जाता है। डबल एंड स्पैनर में दोनों सिरों को कितने डिग्री पर घुमाया जाता है, तो इसका सही ANSWER हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, 15 से 30 डिग्री पर घुमाया जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एसआई विशिष्ट के अनुसार, मतलब एसआई प्रणाली के अनुसार चार विभिन्न प्रकार के आकार में टी स्क्वायर उपलब्ध होते हैं। तो टी स्क्वायर का कौन सा आकार T3 द्वारा विनिर्देश किया जाता है। ठीक है, तो T3 का यहाँ पर कौन सा माप होता है जो कि टी स्क्वायर होता है T3 नाम का, तो वो कि उसकी लंबाई चौड़ाई की उसकी मानक साइज कितनी होती है, तो वो है 500 mm होती है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा भारतीय मानक ब्यूरो की संहिता को अभ्यास हेतु समाहित किया गया है? तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, SP 46 को भारतीय मानक ब्यूरो की संहिता को अभ्यास हेतु समाहित किया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हेक्सा ब्लेड के प्रकार होते हैं। तो हेक्सा ब्लेड के प्रकार कितने होते हैं? अभी पिछला वीडियो में हेक्सा ब्लेड दो प्रकार के बताया था मैंने, तो उसमें कौन कौन से होते हैं? फ्लेक्सिबल टाइप होते हैं और हार्ड टाइप, ये दोनों टाइप के होते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है, तो इसके बाद अगला देखते हैं। आप लोग साथ ही साथ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए इस वीडियो को। और यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है, गुणवत्तापूर्ण आरेखन सीट का प्रयोग इनमें से किसको ध्यान में रखकर किया जाता है? तो किसको ध्यान में रखकर किया जाता है जो कि आरेखन ड्राइंग बनाया जाता है ड्राइंग शीट पर, तो किन किन बातों का ध्यान में रखना चाहिए? तो इसका ऑप्शन है साफ सुथरी ड्राइंग को, ऑप्शन बी है पेंसिल की कालिमा रहित प्रकृति को, ऑप्शन सी है इनमें से दोनों, मतलब कि दोनों का ये प्रयोग किया जाता है। तो ये सही ANSWER हो जाएगा, साफ सुथरी ड्राइंग का प्रयोग करना चाहिए और पेंसिल की कालिमा रहित प्रकृति को यूज में लेना चाहिए। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला यहाँ पर देखिए कि चित्र को देखकर इसका प्लान बताना है। तो प्लान किस तरह से बनेगा, प्लान किधर से देखते हैं ये आपको बताना है। इस चित्र को देखना है और बताना है कि प्लान क्या होगा इसका। तो प्लान के लिए इसे ऊपर से देखते हैं। तो ऊपर से जब हम देखेंगे तो ये आपका क्या दिखाई देगा, ये भाग ई वाला जो भाग है ये दिखाई देगा और बी वाला भाग ये दिखाई देगा। इन दोनों को ऊपर से देखेंगे तो प्लान इसका क्या दिखाई देगा, तो इन दोनों का संयुक्त रूप है जो कि इसे ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, इस चित्र को देखकर इसका साइड व्यू बताएं। तो साइड व्यू यहाँ पर बताना है कि इसका साइड व्यू क्या बनेगा। तो साइड व्यू देखने के लिए आपको इधर से देखना पड़ेगा, ये इधर से साइड व्यू आप देखेंगे तो इधर से देखेंगे तो आपको क्या क्या दिखाई देगा, तो ये डी वाला भाग जितना है ये दिखाई देगा और सी वाला भाग यहाँ से आपको दिखाई देगा। तो इस तरह से आपका साइड व्यू इन दोनों का संयुक्त, डी वाले भाग का और सी वाले भाग का संयुक्त रूप बनेगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी ये सही हो जाएगा ANSWER. ये डी वाला यहाँ पर देख रहे हैं ये भाग हो गया और सी यहाँ का हो गया, तो ये साइड व्यू का सही ANSWER जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसके बाद चित्र को देखकर इसका फ्रंट व्यू बताना है। फ्रंट व्यू इधर से देखेंगे आज जब, तो इसका फ्रंट व्यू क्या होगा यहाँ पर ये बताना है। तो फ्रंट व्यू में जब आप देखेंगे तो ये सारे जितने भी दिखाई दे रहा है यहाँ पर एक क्षेत्र में जितना भी है, तो ये सभी चीजें आपका फ्रंट व्यू में आता है। तो इतना आप जितना भी देख रहे हैं तो ये चीज आप फ्रंट व्यू के अंतर्गत आता है। तो इसका सही ANSWER हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुभुजों का नामकरण किस आधार पर किया जाता है? जो बहुभुज होता है उसका नामकरण किस आधार पर किया जाता है? तो इसका सही ANSWER हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बहुभुजों की संख्याओं के आधार पर उसका नामकरण किया जाता है। जैसे बहुभुज की संख्या मान लीजिए ये छठ 6 इसकी भुजाएं हैं, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? तो षटभुज हो जाएगा। तो इस तरह से इसके नाम, इसकी संख्याओं के आधार पर इसका नामकरण किया जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है स्टील रूल फुट बना होता है, तो स्टील रूल फुट होता है स्टेनलेस स्टील का बना हुआ होता है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें ये जितने भी क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस ये क्वेश्चन दिया हुआ है क्षैतिज शाफ्टों के लिए कौन सी बियरिंग का प्रयोग किया जाता है? तो क्षैतिज शाफ्टों के लिए option number A general bearing का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है शाफ्टों के जोड़ को क्या कहते हैं? तो शाफ्टों के जोड़ को क्या कहते हैं? नकल जोड़ कहते हैं, या फिर गिव जोड़ कहते हैं, या काटर जोड़ कहते हैं। तो इसका सही ANSWER हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। शाफ्टों के जोड़ को नकल जोड़ भी कहते हैं, गिव जोड़ भी और काटर जोड़ भी कहते हैं। जो लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल के आइकन को जरूर दबाएं। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है इनमें से किसकी अभियांत्रिकी आरेखन की वर्णमाला में समावेश किया जाता है? तो इन फिर से क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किसकी अभियांत्रिकी आरेखन मतलब इंजीनियरिंग ड्राइंग में वर्णमाला में समावेश किया जाता है? तो किसका किया जाता है? तो इसका सही ANSWER जो हो जाएगा, इसका ऑप्शन देख लेते हैं, विभिन्न प्रकार की रेखाओं को और निरूपणात्मक चिन्हों को, या ऑप्शन नंबर सी है संकेतों को। तो इसका सही ANSWER जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ये सभी का।
तो कर के दियो।
इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अभियांत्रिकी आरेखन की आवश्यकता किसके लिए होती है? तो इंजीनियरिंग ड्राइंग में ड्राइंग की आवश्यकता किसके लिए होती है? तो वो ऑप्शन नंबर ए है इसका आकृतिक जानकारी हेतु, या फिर पुर्जा मशीन निर्माण हेतु, या इसका ऑप्शन नंबर सी है पुर्जे को अभिव्यक्त करने हेतु, या ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी। तो इसका सही ANSWER हो जाएगा जो वो इन तीनों के लिए हो जाएगा, इन तीनों के लिए इंजीनियरिंग ड्राइंग की आवश्यकता होती है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दो सरल रेखाओं का प्रतिच्छेद क्या कहलाता है? तो जो दो सरल रेखाओं का प्रतिच्छेद बिंदु कहलाता है। ठीक है, तो इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हैंडल के अनुसार समायोज्य हेक्सा फ्रेम कौन सी है? तो हैंडल के अनुसार समायोज्य हेक्सा फ्रेम कौन सी होती है? तो इसका ऑप्शन है सॉलिड हेक्सा फ्रेम, या फिर एडजस्टेबल हेक्सा फ्रेम, या डीप कटिंग हेक्सा फ्रेम, या ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी, तो उपर्युक्त सभी। तो ये ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, इनमें से सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है वाइस की बॉडी कैसी होती है? तो वाइस की बॉडी कैसी होती है? जो बेंच वाइस या फिटर वाइस जो भी प्रयोग किया जाता है तो उसकी बॉडी कैसी होती है? वर्गाकार बॉडी होती है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है वस्तु को समकोण पर बनाने के लिए किस उपकरण द्वारा चेक करते हैं? वस्तु को जब समकोण पर हमें बनाना होता है इंजीनियरिंग ड्राइंग में तो किस के द्वारा हम चेक करते हैं? तो उस वस्तु का समकोण चेक करने के लिए हम डाई स्क्वायर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है स्क्रू पर बनी चूड़ियों पर बनी चूड़ियों की पिच यथार्थता इनमें से किससे दिखते हैं? तो स्क्रू पर बनी चूड़ियों की पिच यथार्थता इनमें से किससे दिखते हैं? तो वो स्क्रू पिच गेज के द्वारा स्क्रू पर बनी चूड़ियों को देखा जाता है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद है ISI के अनुसार टेपर टैप को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो टेपर टैप को किस नाम से जाना जाता है, अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है finishing tape, option number B है hand tape, option number C है bottoming tape, option number D है रफर टैप। तो इसका सही ANSWER हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा रफर टैप। तो इस तरह से आज के टॉप 25 पूरे हुए हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और जो लोग पहली बार देख रहे हैं वो सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।